हेलो एवरीवन, MCI ने बहुत अच्छा काम किया है, मुझे इस न्यूस से बहुत ही अच्छा लगा सुनके कि MCI भी आप फोकस करने लगा है MBBS के उपर, तो MCI ने बिसिकली क्या किया है, आप जब 21 एर के बाद उन्होंने फोकस किया है Medical Ethics के उपर, उन्होंने इंक्रीज किया, एथिस के उपर जो बहुत ही इंपोर्टन था, जो भी MBBS करने वाले हैं, और जो अपडेट हुआ है, जो करकुलम था MBBS का, उसमें ही बहुत सारे अपडेटेड हुए हैं, ठीक है, जैसे एथिस हुआ, कम्मुनिकेशन हुआ, और्ग MBBS बेस अंडर गेजुएट करकुलम था, MCI का सारा अपडेटेड हो चुका है, बहुत ही अच्छा लगा सुनके, मैं लगा आप लोगों के साथ भी सेयर करना चाहिए, क्योंकि आप लोग भी आगे चलके एक सक्सिसफूल डॉक्टर बनोगे, एंबिवियस करोगे, तो जो कोर्स है, आप अपडेटेड कोर्स करोगे, बहुत ही अच्छी बात ही है, क्योंकि जैसे मैं आपको बताता हूँ, दिखाता हूँ आप, देखो आप, आप कैसे ही देखो, ये मेडिकल, MCI का जो, फोकुसिंग है, कि किस पे फोकुसिंग है, आपको डिस्क्राइब देखो, देखो, पॉस्केप, बहुत सालिट टीम लीडर, देखो नॉलेज, सकील, एकट्यूड, वैल्यू क्मुनिकेशन, इस पे आप MCI ज्यादा फोकुस करेगा, तो बहुत ही इंपोर्टेंट है, क्योंकि आप्टर 21 येर के बाद, MCI ने अपना जो MPBS का कर्कुलय में क चेंज किया तो आपको जो आप MPBS करोगे जो अभी कर रहे हैं या करने वाले हैं उनके लिए बहुत ही beneficial है यह पूरा detail अगर आप चाहो तो इसकी link मैं description में देदूँगा आप पूरा detail ले ले लेना जो भी MPBS कर रहे हैं उनके लिए तो है यह है ठीक है तो आको अच्छा लगा हुआ यह वीडियो चनल को सब्सक्राइब कर लिए बदा किनको प्रेस कर लेना और लाइक कर के चरुए हाना थाइस पर वाचिंगा थाइस वीडियोगा